हेलो बच्चों, आप सभी को गुड मॉर्निंग। आज आपको हम बताएंगे बीजगणितीय सूत्र, आप लोग अच्छी तरह से समझिएगा। तो आइए हम देखते हैं, यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर बराबर a square plus two A B plus B square होता है। तो ये है एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड यानी बायां पक्ष, और ये है आर एच एस यानी राइट हैंड साइड यानी दायां पक्ष। तो अभी आपको हम ये सिद्ध करके दिखाएंगे कि a plus B का होल स्क्वायर बराबर a square plus two A B plus B square कैसे होता है। तो सबसे पहले हम ये एल एच एस पक्ष ले लेंगे, a plus B का होल स्क्वायर। अगर किसी पर स्क्वायर है तो हम उसको दो बार लिख सकते हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे a plus B into A plus B. अब देखिए यहां पर a plus B into A plus B है, यानी ये पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे। तो गुना करते हैं, ए से गुना करेंगे तो इस दोनों में यहाँ पे लिखेंगे a into A plus B, यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो प्लस देंगे। अब b से गुना करेंगे तो इस दोनों में यहां पर लिखेंगे b into A plus B. अब हम a से इस दोनों में गुना करेंगे तो जब भी हम गुना करेंगे तो सबसे पहले हम चिन्ह का गुना करेंगे। तो यहां पर देखिए जहां भी कोई चिन्ह नहीं रहता है प्लस का चिन्ह रहता है, यहां पे प्लस का चिन्ह है, यहां भी कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह है। तो प्लस गुना प्लस क्या होता है, प्लस होता है। साइड में प्लस का चिन्ह लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। और ए को ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर, फिर ए को इस बी से गुना करेंगे तो सबसे पहले हम चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस होगा। ए को बी से गुना करेंगे तो यहां पर ए बी। फिर अब बी से इस दोनों में गुना करेंगे तो आपको क्या बताएं, सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है, यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस। बी को ए से गुना करेंगे तो यहाँ पर देखिए ए बी और फिर बी को इस बी से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस। बी को बी से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर। अब देखिए यहां पर ए स्क्वायर यहां है और कहीं नहीं है तो ए स्क्वायर को हम क्या करेंगे, सेम लिख देंगे। अब यहां पर ए बी है प्लस में, यहां भी ए बी है प्लस में, यानी दोनों एक ही जाति में है और दो प्लस का चिन्ह है तो क्या होगा, जुट जाएगा। यहां पे कोई अंक नहीं है तो एक है, यहां भी कोई अंक नहीं है तो एक है। चर के पीछे में एक लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। तो एक एक कितना होगा, दो। दोनों में ए बी मिलता है तो ए बी क्या होगा, कॉमन आ जाएगा। और यहाँ पे दो प्लस का चिन्ह है, जोड़ दिए, चिन्ह प्लस का ही होगा। और यहाँ पर बी स्क्वायर है और इधर कहीं भी नहीं बी स्क्वायर है तो यहाँ पे प्लस बी स्क्वायर हम लिखेंगे। तो देखिए हमको यही न लाना था, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square.
तो यहाँ पे लिखेंगे बराबर आर एच एस, यानी आपको ये लाना था एल एच एस बराबर आर एच एस जो कि आ गया है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। देखिए अभी आपको हम बताएं कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square. तो यहां से अब हम अगर ए प्लस बी बराबर निकालेंगे तो क्या होगा, तो आप समीकरण के नियम से क्या जानते हैं, अगर इस साइड है स्क्वायर में उस साइड लेके जाएंगे तो रूट में जाएगा, तो हम इस स्क्वायर को इस साइड लेके आ जाते हैं तो root under A square plus two A B plus B square, यानी ए प्लस बी बराबर क्या होगा, root under A square plus two A B plus B square. अब फिर अगर हम A square plus B square बराबर निकालेंगे तो क्या होगा, तो देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus two A B plus B square. हमको निकालना है A square plus B square बराबर, तो ये जो है टू ए बी प्लस में इसको हम इस साइड लेके आ जाएंगे तो क्या बचेगा, A square plus B square. तो हमको पता हो जाएगा कि A square plus B square बराबर क्या होता है। तो सबसे पहले ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर यहां पर लिखेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और टू ए बी है इस साइड प्लस में, इस साइड लेके आएंगे तो माइनस में, तो A square plus B square बराबर क्या हो गया, ए प्लस बी का whole square minus two A B. तो अब देखिए ये दो नंबर में ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square. तो इसको हम सिद्ध करके आपको दिखाते हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square कहां से आता है। तो ये एल एच एस पक्ष है और ये आर एच एस पक्ष है। आपको बताए हैं लेफ्ट हैंड साइड यानी बायां पक्ष और राइट हैंड साइड यानी दायां पक्ष। तो ये एल एच एस लेकर के हम आर एच एस को सिद्ध करेंगे। तो आइए देखिए एल एच एस बराबर लेते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इस पे स्क्वायर है तो इसको हम क्या करेंगे, दो बार लिखेंगे A minus B into A minus B. अब देखिए ये पीछे में है ये आगे में है, तो पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे, तो ए से गुना करेंगे तो दोनों में A into A minus B, फिर यहाँ पर माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे, और बी से गुना करेंगे तो दोनों में B into A minus B.
अब गुना करने से पहले आपको क्या बताएं, सबसे पहले चिन्ह का गुना करते हैं। तो यहाँ पे कुछ नहीं, प्लस का चिन्ह है, यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए से गुना करेंगे तो क्या होगा, ए स्क्वायर होगा। फिर इस ए को बी से गुना करेंगे, यहाँ पे भी प्लस है, यहाँ भी माइनस है, प्लस गुना माइनस क्या होगा, माइनस। ए को बी से गुना करेंगे तो क्या होगा, ए बी होगा। अब इस बी को इसमें गुना करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, माइनस है यहाँ प्लस है, माइनस गुना प्लस क्या होगा, माइनस। बी को ए से गुना करेंगे तो क्या होगा, ए बी होगा। फिर अब इस बी को इस बी से गुना करेंगे, यहाँ पे माइनस है, यहाँ भी माइनस है, माइनस गुना माइनस क्या होगा, प्लस। बी को बी से गुना करेंगे तो क्या होगा, बी स्क्वायर होगा। अब इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं, ए स्क्वायर यहाँ है, इधर कहीं नहीं है तो इसको सेम लिखेंगे। अब देखिए ये दोनों एक ही जाति में है और दोनों माइनस में है, तो जोड़ घटाव का नियम क्या कहता है, दो माइनस का चिन्ह रहेगा, जोड़ देंगे और चिन्ह माइनस का ही देंगे। तो यहाँ पर देखिए कोई अंक नहीं है तो वन है, यहाँ भी वन है, तो ये वन वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। दोनों में ए बी मिलता है, ए बी क्या होगा, कॉमन आ जाएगा और चिन्ह माइनस का ही देंगे। और यहाँ पे प्लस बी स्क्वायर है तो प्लस बी स्क्वायर। देखिए बराबर यही ना लाना था तो ये आ गया, तो यहाँ पे लिखेंगे बराबर आर एच एस, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। देखिए अभी आपको हम सिद्ध करके ये बताए कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square कहाँ से आता है। अब देखिए यहां से अगर हम ए माइनस बी बराबर निकालेंगे तो आप समीकरण के नियम से क्या जानते हैं, अगर इस साइड है स्क्वायर में तो इस साइड लेके आएंगे तो रूट में, तो इस स्क्वायर को हम इस साइड लेके आ जाते हैं तो ये रूट में आएगा। यहां पर A square minus two A B plus B square, तो ये देखिए ए माइनस बी बराबर क्या आ गया, root under A square minus two A B plus B square. अब अगर हम यहां से निकालेंगे A square plus B square बराबर, तो देखिए ये जो है माइनस टू ए बी, अगर हम इसको इस साइड लेके आ जाते हैं तो इधर क्या बचेगा, A square plus B square. तो हम इसको इस साइड लेके आ जाते हैं, सबसे पहले ये लिख लेते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, या इस साइड है माइनस में, इस साइड लेके आएंगे तो प्लस में, यानी A square plus B square बराबर क्या हो गया, ए माइनस बी का whole square plus two A B.
तो अब तीन नंबर में आपको हम ये दिखाएंगे कि A square minus B square बराबर A plus B into A minus B कहां से आता है। तो ये एल एच एस पक्ष है और ये आर एच एस पक्ष है। तो सबसे पहले हम जो पक्ष बड़ा रहेगा वो पक्ष ले लेंगे। तो देखिए ये एल एच एस छोटा पक्ष है, ये अब कौन छोटा है कौन बड़ा है कैसे समझेंगे? जो कम जगह घेरेगा वो छोटा पक्ष है, जो अधिक जगह घेरेगा वो बड़ा पक्ष है। तो ये आर एच एस हम ले लेते हैं, आर एच एस बराबर A plus B into A minus B. अब देखिए इस दोनों को गुना करेंगे तो पीछे वाले से आगे वाले में गुना करते हैं, तो ये ए से गुना करेंगे ए माइनस बी में, तो a into A minus B, यहाँ पे प्लस है तो प्लस, फिर बी से गुना करेंगे तो इस दोनों में यहाँ पे लिखेंगे b into A minus B. अब हम बारी बारी से गुना कर लेंगे। हाँ, एक बात का आप जरूर ध्यान में रखिएगा कि गुना करने से पहले हम चिन्ह का गुना कर लेंगे। तो सबसे पहले ए को ए से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे। यहाँ प्लस है, कुछ नहीं है चिन्ह, यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस का चिन्ह लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर। अब इस ए को बी से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना माइनस क्या होगा माइनस, ए को बी से गुना करेंगे तो ए बी। अब बी से गुना करेंगे दोनों में तो चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना प्लस क्या होगा प्लस, बी को ए से गुना करेंगे तो ए बी, और फिर प्लस गुना माइनस माइनस, बी को बी से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर। यहां पर देखिए ए बी है माइनस में और ए बी है प्लस में, अगर समान अंक प्लस में हो समान अंक माइनस में हो तो उसको हम क्या करते हैं काट देते हैं। तो यहां पर देखिए क्या बच गया A square minus B square. तो अगर हम आर एच एस को सॉल्व किए तो एल एच एस आ गया ना, तो यहां पे लिखेंगे बराबर एल एच एस, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। यहाँ पे ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर होता है A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. तो इसको हम सिद्ध करके दिखाते हैं कि a plus B का होल क्यूब बराबर a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube कहां से आता है। तो ये एल एच एस पक्ष है और ये आर एच एस पक्ष है, तो हम एल एच एस पक्ष ले लेंगे। एल एच एस में क्या है, ए प्लस बी का होल क्यूब। अब देखिए अगर इस पर क्यूब है तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं कि a plus B into A plus B का होल स्क्वायर। अब आप कहिएगा इस तरह ही क्यों लिखे हैं, क्योंकि अभी आपको हम ये सिद्ध करके दिखाए हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, इसीलिए इस रूप में लिखे हैं। तो देखिए यहां पर ए प्लस बी है तो ए प्लस बी, और आपको जो हम बताए हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर, तो क्या बताए हैं, a square plus two a b plus b square. अब हम फिर पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे, तो ए से गुना करेंगे तो इस तीनों में यहां पर लिखेंगे a into a square plus two a b plus b square. फिर यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे, और ये बी से गुना करेंगे तो तीनों में यहाँ पे लिखेंगे b into a square plus two a b plus b square. अब हम बारी बारी से क्या करेंगे, गुना कर लेंगे। तो गुना करने से पहले चिन्ह का गुना करेंगे, तो इसको ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए क्यूब, फिर इसको हम इससे गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है, यहाँ भी प्लस, प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस। तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है, और यहाँ पे दो है, एक को दो से गुना करेंगे तो दो, और ए को ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर, अब बी है तो बी रखेंगे। फिर इसको हम इससे गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस, प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस। ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा, ए बी स्क्वायर होगा। अब फिर हम इस बी से तीनों में गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, यहां प्लस है, यहां प्लस, प्लस गुना प्लस प्लस, बी को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो सबसे पहले ए आता है तब ना बी आता है, तो लिखेंगे ए स्क्वायर बी। फिर इस बी को टू ए बी से गुना करेंगे तो प्लस गुना प्लस क्या होगा, प्लस, और यहाँ पे कोई अंक नहीं है, एक है, यहाँ पे दो है, एक को दो से गुना करेंगे दो, और यहाँ पर ए है तो ए, और बी को बी से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर। फिर इस बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ पे प्लस है, यहाँ भी प्लस, प्लस गुना प्लस प्लस, बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो बी क्यूब। अब इसका हम कैलकुलेशन करेंगे, ये देखिए ए क्यूब यहाँ है और उधर कहीं नहीं ना है, नहीं है, तो यहाँ पर ए क्यूब सेम लिखेंगे। अब यहाँ पर ये टू ए स्क्वायर बी यहाँ भी है प्लस में, और यहाँ पे वन ए स्क्वायर बी यहाँ भी प्लस में है, तो दोनों एक जाति में है और दोनों के पीछे प्लस का चिन्ह है, तो क्या होगा, जुट जाएगा। यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, तो दो एक कितना होगा, तीन। ए स्क्वायर बी यहाँ भी है वहां भी है, दोनों में मिलता है, कॉमन आ जाएगा, और चिन्ह प्लस का ही देंगे। इसके बाद फिर यहाँ पर वन ए बी स्क्वायर है प्लस में, यहाँ पर टू ए बी स्क्वायर है प्लस में, दो प्लस का चिन्ह है, जोड़ देंगे, चिन्ह प्लस का ही देंगे। तो एक यहाँ पर भी है और दो यहाँ पर है, एक दो कितना होगा, तीन, दोनों में ए बी स्क्वायर मिलता है, ए बी स्क्वायर क्या होगा, कॉमन आ जाएगा, और चिन्ह प्लस का ही देंगे। अब यहाँ पे प्लस बी क्यूब, तो यही आपको आर एच एस में लाना था, यहाँ पे लिखेंगे बराबर आर एच एस, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव करना था। कि अभी आपको हम बताए कि ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर होता है A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. यहां से देखिए हम क्या करेंगे, ये जो है थ्री ए स्क्वायर बी को हम इस साइड लेके आ जाएंगे और यहां पर जो है थ्री ए बी स्क्वायर इसको भी इस साइड लेके आ जाएंगे, तो इधर क्या बच जाएगा, A cube plus B cube. तो हमको ये पता हो जाएगा कि A cube plus B cube बराबर क्या होता है। तो यहां पर सबसे पहले हम इसको लिखेंगे ए प्लस बी का होल क्यूब, यह इस साइड है प्लस में, इस साइड लेके आएंगे तो माइनस में, यहां पर लिखेंगे minus three A square B और थ्री ए बी स्क्वायर भी इस साइड है प्लस में, इस साइड लेके आएंगे तो माइनस में, minus three A B square बराबर इस साइड क्या बचेगा, A cube plus B cube. अब यहां पर ये सेम लिखेंगे ए प्लस बी का होल क्यूब, इस दोनों में देखिए क्या क्या मिलता है। सबसे पहले दोनों में माइनस मिलता है तो माइनस कॉमन लेंगे। अब यहां पर तीन यहां भी है वहां भी तीन है तो तीन कॉमन लेंगे। यहां पर ए स्क्वायर है और यहां पर ए है तो दोनों में एक ठो ए मिलता है तो एक ठो ए भी कॉमन ले लेंगे। और यहां पर एक ठो बी है, यहां पर बी स्क्वायर है तो वहां पर दो ठो बी है तो दोनों में एक ठो बी मिलता है तो एक ठो बी भी कॉमन ले लेंगे।
तो यहां पर देखिए हम minus three A B common ले लिए, तो सबसे पहले अगर कहीं पे माइनस है, अगर हम माइनस कॉमन ले लेते हैं तो वहां पे प्लस बचता है, क्योंकि जहां पे भी माइनस है तो वहां पर प्लस गुना माइनस रहता है। तो यहाँ पे माइनस कॉमन ले लिए तो प्लस बचेगा, साइड में प्लस का चिन्ह लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। थ्री तो कॉमन ले लिए, ए स्क्वायर था तो दो ठो ए था, एक ठो ए ले लिए तो एक ठो ए बचेगा। आ यहाँ पर बी एक ठो था तो बी कॉमन ले लिए तो बी नहीं ना बचेगा, तो बी नहीं बचेगा। आ साइड में प्लस का चिन्ह लिखा नहीं जाता, छुपा रहता है। यहाँ से माइनस कॉमन ले लिए तो क्या बचेगा, प्लस, बीच में लिखा जाता है। थ्री कॉमन ले लिए, ए कॉमन ले लिए, बी स्क्वायर था, एक ठो बी कॉमन ले लिए तो एक ठो बी बचेगा, बराबर यहाँ पर A cube plus B cube. अब देखिए यहाँ पर क्या आ गया, ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B बराबर A cube plus B cube. तो अगर इतना बराबर इतना है तो इसी को हम क्या लिख सकते हैं, A cube plus B cube बराबर ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B. तो यही आपको सिद्ध करके लाना था कि A cube plus B cube बराबर क्या होता है, तो ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B. अब देखिए पांच नंबर में ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर तो क्या होता है, A cube minus three A square B plus three A B square minus B cube. तो अभी आपको हम ये सिद्ध करके दिखाएंगे कि इतना बराबर इतना कहां से आता है। तो सबसे पहले ये एल एच एस है और ये आर एच एस है, तो हम एल एच एस ले लेंगे, एल एच एस बराबर ए माइनस बी का होल क्यूब। तो आपको हम क्या बताए हैं, अगर इस पर क्यूब है तो इसको हम लिख सकते हैं A minus B into A minus B का होल स्क्वायर। अब देखिए ए माइनस बी, तो यहां पर ए माइनस बी लिखेंगे और ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर आपको बताए हैं A square minus two A B plus B square. अब पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे, ए से गुना करेंगे तो तीनों में यहाँ पे लिखेंगे A into A square minus two A B plus B square. फिर यहाँ पे माइनस है तो माइनस देंगे और बी से गुना करेंगे तो तीनों में लिखेंगे यहाँ पे B into A square minus two A B plus B square. अब इस ए से तीनों में गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए क्यूब, फिर इस ए को टू ए बी से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, प्लस गुना माइनस माइनस। अब यहाँ पे ए के पीछे में कोई अंक नहीं है तो एक है, यहाँ पर ए बी के पीछे में दो है, एक को दो से गुना करेंगे दो, ए को ए से गुना करेंगे ए स्क्वायर, बी है तो बी लिखेंगे। अब ए को ए बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए बी स्क्वायर। अब माइनस बी से गुना करेंगे तो तीनों में, तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, माइनस गुना प्लस माइनस, बी को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो सबसे पहले ए आता है तब बी आता है, इसीलिए ए स्क्वायर को पहले लिखेंगे उसके बाद बी को लिखेंगे। अब बी को टू ए बी से गुना करेंगे तो सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे, यहाँ माइनस गुना माइनस क्या होगा प्लस। अब यहाँ अंक को गुना करेंगे, यहाँ एक है यहाँ दो है, एक को दो से गुना करेंगे दो, ए है तो ए, और बी को बी से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर। अब बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, माइनस गुना प्लस माइनस, बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो बी क्यूब। अब इसका कैलकुलेशन कर लीजिए, यहाँ ए क्यूब है, इधर नहीं ना ए क्यूब कहीं तो नहीं है, तो इसको सेम लिखेंगे ए क्यूब। यहाँ पर देखिए minus two A square B है और यहाँ पर माइनस ए स्क्वायर बी है, यानी दोनों एक ही जाति में है। तो आप क्या जानते हैं, दो माइनस का चिन्ह आता है, जोड़ देते हैं, चिन्ह माइनस का ही देते हैं। तो यहाँ पे माइनस दो है, यहाँ पे माइनस एक है, तो क्या होगा minus three, A square B यहाँ भी है, ए स्क्वायर बी वहां भी है, तो ए स्क्वायर बी कॉमन आ जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए वन ए स्क्वायर बी है प्लस में, यहाँ पे टू ए बी स्क्वायर है प्लस में, दोनों एक ही जाति में है तो दोनों क्या होगा जुट जाएगा। यहाँ पर एक है, यहाँ पे दो है, तो तीन, ए बी स्क्वायर दोनों में कॉमन आ जाएगा, चिन्ह प्लस का ही होगा। और यहाँ पर देखिए बी क्यूब वाला जाति और कहीं नहीं ना है, तो इसको यहाँ पर सेम लिखेंगे माइनस बी क्यूब। तो देखिए आपको यही लाना था, ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर A cube minus three A square B plus three A B square minus B cube. तो यहाँ पर आ गया है, लिखेंगे बराबर आर एच एस, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। अभी आपको हम ये सिद्ध करके दिखाए कि ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर क्या होता है, A cube minus three A square B plus three A B square minus B cube. अगर हम यहां से निकालेंगे कि A cube minus B cube बराबर क्या होता है, तो देखिए ये जो है minus three A square B इसको इधर लाना पड़ेगा, और यहां पर जो है थ्री ए बी स्क्वायर इसको इधर लाना पड़ेगा।
तो इसको हम ला लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब। समीकरण के नियम से आप क्या जानते हैं कि अगर इस साइड है माइनस में, इस साइड लेके आएंगे तो प्लस में, तो यह इस साइड है माइनस में, इस साइड लेके आएंगे प्लस में, यहाँ पर लिखेंगे थ्री ए स्क्वायर बी, फिर ये थ्री ए बी स्क्वायर को इस साइड लेके आएंगे, या इस साइड प्लस में तो इस साइड लिखेंगे तो माइनस में थ्री ए बी स्क्वायर, तो बराबर इधर क्या बच जाएगा A cube minus B cube. अब फिर यहां पर ए माइनस बी का होल क्यूब। अब देखिए इस दोनों में जो जो मिलता है उसको क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। यहाँ पे प्लस है तो प्लस, यहां देखिए तीन है, यहां भी तीन है, तो तीन क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। यहां ए स्क्वायर है, यहां पे ए है, तो दोनों में एक ठो ए मिलता है तो एक ठो ए कॉमन ले लीजिए। यहां पर ए है, यहां पर बी स्क्वायर है, तो दोनों में एक ठो बी मिलता है तो बी कॉमन ले लीजिए। तो यहां पर क्या बचेगा, थ्री यहां आ गया, बी यहां आ गया, और दो ठो ए था तो एक ठो ए यहां गया तो एक ठो ए बचेगा, माइनस है तो माइनस। यहां भी देखिए तीन एक ही था तो यहां आ गया, ए एक ही था तो यहां आ गया, बी स्क्वायर था तो दो ठो बी था, एक ठो बी यहां गया तो एक ठो बी बचेगा, बराबर यहां पर A cube minus B cube. अब देखिए जब ए माइनस बी का whole cube plus three A B into A minus B बराबर होता है A cube minus B cube, तो इसको हम लिख सकते हैं, इसीलिए A cube minus B cube बराबर ए माइनस बी का whole cube plus three A B into A minus B. आपको यही सिद्ध करके लाना था। तो गुणनखंड का सूत्र A cube plus B cube बराबर A plus B into A square minus A B plus B square होता है। तो ये आपको सिद्ध करके हम दिखाएंगे कि कैसे होता है। तो ये देखिए एल एच एस पक्ष है, ये आर एच एस पक्ष है। तो आपको हम क्या बताएं, जो बड़ा पक्ष रहेगा बड़ा पक्ष ले करके छोटा पक्ष सिद्ध करेंगे। तो अब कैसे समझेंगे कौन बड़ा पक्ष है कौन छोटा पक्ष है। देखिए जो अगर कम जगह छेकेगा तो वो छोटा पक्ष है, अगर जो अधिक जगह छेकेगा तो वो बड़ा पक्ष है। यहां पर ये कम जगह इतना ही छेक रहा है और यहां पर ये इतना जगह ले रहा है तो ये बड़ा पक्ष है। तो यहां पर हम आर एच एस लेंगे। आर एच एस में क्या है, A plus B into A square minus A B plus B square. तो यहाँ पर देखिए ये पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे तो ए से गुना करेंगे तो तीनों में लिखेंगे A into A square minus A B plus B square. फिर यहाँ पे प्लस है तो प्लस देंगे और बी से गुना करेंगे तो तीनों में लिखेंगे यहाँ पे B into A square minus A B plus B square. अब आपको क्या बताएं, गुना करने से पहले हम चिन्ह का गुना करेंगे तो ए से गुना करेंगे तीनों में, तो सबसे पहले ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ प्लस है यहाँ भी प्लस, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस का चिन्ह लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए क्यूब, फिर ए को ए बी से गुना करेंगे तो यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, प्लस गुना माइनस तो माइनस, ए को ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर, बी है तो बी, फिर ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए बी स्क्वायर। अब हम बी से गुना करेंगे तो तीनों में सबसे पहले चिन्ह का गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, अब बी को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो पहले ए आता है तब बी आता है, इसीलिए ए स्क्वायर बी लिखेंगे। अब बी को ए बी से गुना करेंगे तो यहाँ पे प्लस है यहाँ माइनस है, प्लस गुना माइनस क्या होगा माइनस, और ये बी को अगर ए बी से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए है तो ए, बी को बी से गुना करेंगे बी स्क्वायर, फिर बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ पे प्लस है यहाँ प्लस, प्लस गुना प्लस क्या होगा प्लस, बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या होगा बी क्यूब। अब यहां पर देखिए ये ए स्क्वायर बी है माइनस में और यहां पर ए स्क्वायर बी है प्लस में। अगर समान अंक माइनस में हो समान अंक प्लस में हो तो उसको हम क्या करते हैं काट देते हैं। यहां भी ए बी स्क्वायर है प्लस में और ए बी स्क्वायर है माइनस में तो ये भी कट जाएगा। यहां पर क्या बचेगा A cube plus B cube. तो आपको यही लाना था, तो बराबर क्या आ गया एल एच एस, तो लिखेंगे इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। अब देखिए आपको यहां पर लाना है A cube minus B cube बराबर A minus B into A square plus A B plus B square. तो ये एल एच एस पक्ष है और ये आर एच एस पक्ष है।
तो आपको हम क्या बताए हैं, जो बड़ा पक्ष रहेगा बड़ा पक्ष लेंगे और छोटा पक्ष को सिद्ध करेंगे। तो जो कम जगह लेगा वो छोटा पक्ष, जो ज्यादा जगह लेगा बड़ा पक्ष। तो ये ज्यादा जगह ले रहा है, तो सबसे पहले हम आर एच एस लेंगे। आर एच एस में क्या है, A minus B into A square plus A B plus B square. अब पीछे वाले से आगे वाले में गुना करेंगे तो ए से गुना करेंगे तो तीनों में लिखेंगे A into A square plus A B plus B square. फिर यहाँ माइनस है तो माइनस, बी से गुना करेंगे तो तीनों में लिखेंगे B into A square plus A B plus B square. अब हम बारी बारी से गुना करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या बताया, गुना करने से पहले चिन्ह को गुना करेंगे। तो यहाँ पर अगर ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस है, प्लस गुना प्लस प्लस, साइड में प्लस लिखा नहीं जाता है, छुपा रहता है। ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए क्यूब, फिर ए को ए बी से गुना करेंगे तो यहाँ प्लस है, यहाँ भी प्लस, प्लस गुना प्लस प्लस, ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर, बी है तो बी। फिर ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ प्लस है, यहाँ भी प्लस है, प्लस गुना प्लस क्या होगा प्लस, ए को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो ए बी स्क्वायर। अब बी से गुना करेंगे तो तीनों में यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस, माइनस गुना प्लस माइनस, बी को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो पहले ए आता है तब बी आता है, इसीलिए पहले ए स्क्वायर को लिखेंगे तब बी को लिखेंगे। अब बी को ए बी से गुना करेंगे, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, माइनस गुना प्लस क्या होगा माइनस, और बी को ए बी से गुना करेंगे, ए है तो ए, अब बी को बी से गुना करेंगे तो बी स्क्वायर, फिर बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस, माइनस गुना प्लस माइनस, बी को बी स्क्वायर से गुना करेंगे तो बी क्यूब। अब यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर भी है प्लस में और यहाँ पर भी ए स्क्वायर भी है माइनस में, तो समान अंक अगर प्लस में हो माइनस में हो तो उसको हम क्या करते हैं काट देते हैं, तो ये कटेगा। यहाँ भी ए बी स्क्वायर है प्लस में और यहाँ पर भी ए बी स्क्वायर है माइनस में, तो ये भी क्या होगा कट जाएगा। तो यहाँ पे जो बच गया उसको लिखेंगे A cube minus B cube. तो देखिए यही आपको लाना था, तो यहाँ पर लिखेंगे बराबर एल एच एस, इसीलिए एल एच एस बराबर आर एच एस, यही आपको प्रूव्ड करना था। देखिए अभी आपको जितना भी हम सूत्र प्रूव्ड करके दिखाए हैं उसको हम एक जगह लिख लेते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत न हो। तो आपको हम ये बताएं ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square.
ए प्लस बी बराबर root under A square plus two A B plus B square, A square plus B square बराबर ए प्लस बी का whole square minus two A B, A minus B का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square, A minus B बराबर root under A square minus two A B plus B square, A square plus B square बराबर ए माइनस बी का whole square plus two A B, A square minus B square बराबर A plus B into A minus B, A plus B का होल क्यूब बराबर A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube, A cube plus B cube बराबर ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B, A minus B का होल क्यूब बराबर A cube minus three A square B plus three A B square minus B cube, A cube minus B cube बराबर ए माइनस बी का whole cube plus three A B into A minus B. और ये गुणनखंड का सूत्र है A cube plus B cube बराबर A plus B into A square minus A B plus B square, और A cube minus B cube बराबर A minus B into A square plus A B plus B square. तो आप लोग इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए और आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। बस आज इतना ही।